अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। भाई मेरे सामने एक indian businessman मौजूद हैं जो कि IT company चलाते हैं और साजिद भाई इनका नाम है। भाई हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि हमारा इनसे एक ताल्लुक़ बन चुका है और जब ताल्लुक़ बनता है तो फिर वो इंसान भाई होता है, चाहे वो इंडियन हो, चाहे वो नेपाली हो, चाहे वो पाकिस्तानी हो, चाहे वो कैनेडियन क्यों ना हो, ठीक है ना। तो हम तो गोरों को भी भाई कह देते हैं। बहरहाल तो आज इनसे पूछते हैं कि Dubai में कैसे पहुँचे, इंडिया को छोड़ के जब आए तब क्या थे और क्या क्या चीज़ें उन्होंने फेस की। तो इसी हवाले से आज की जो है podcast आप लोगों के लिए लाया हूँ। और जो लोग IT के अंदर अपना फ्यूचर देखते हैं पाकिस्तान से बाहर, इंडिया से बाहर या दूसरे ममालिक से बाहर, जो मेरी आवाज़ मेरी उर्दू को समझ पा रहे हों, तो उनके लिए जो है ना इस podcast में I am sure कि काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना वो लर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से होंगी। इवन कि जो लोग जॉब ढूंढ रहे हैं IT experts, वो भी आपको जो है ना इसमें काफ़ी सारे जवाब मिलेंगे। तो अस्सलाम वालेकुम साजिद भाई, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे?
सर मतलब कंफर्टेबल है एनवायरनमेंट से, है कोई टेंशन तो नहीं है?
हाँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल कंफर्ट। नहीं नहीं कोई टेंशन नहीं अल्हम्दुलिल्लाह।
क्योंकि आपने मुझे कहा ना कि यार मैं यूज़ टू नहीं हूँ इन इन चीज़ों का ना।
<laughs> जी।
तो सर देखें, it's like a conversation, और मेरा जो मकसद है ना वो यही है कि जो लोग सीखना चाहते हैं और एक्सपोजर लेना चाहते हैं अपने मुल्क से बाहर का, उनके लिए क्या क्या चीज़ें लर्निंग हो सकती है।
हाँ ठीक है। जी जी। जी।
तो सबसे पहले तो सर आप ये बताएं कि आप क्या करते हैं, कंपनी क्या है और क्या मेन आपका जो है ना काम है।
मेरी कंपनी है लाइफ गार्ड टेक्नोलॉजी करके, ठीक है।
सही है।
उसमें हम लोग स्पेशलाइज है data recovery सर्विसेज के। Okay, normal IT IT technicians हो गया या IT engineers हो गया, वो लोग काम करते हैं लैपटॉप्स के ऊपर, कंप्यूटर्स के ऊपर, सर्वर्स के ऊपर।
हम्म,
बट उन उनको बेसिकली आइडिया होता है कि हार्ड ड्राइव क्या है, डेटा जाता कहाँ पे है।
हाँ सही है।
बट उनको ये आइडिया नहीं होता है जब वो हार्ड ड्राइव डैमेज हो जाती है ना फिजिकली, तो उसके बाद डेटा कहाँ से कैसे निकालेंगे, कहाँ से निकालेंगे। नॉर्मल चीज़ों में क्या होता है, अगर गलती से यूज़र से बास टाइम पे क्या होता है, अभी तो देखिए पहले बहुत डिफ़िकल्ट होता था कोई भी हार्ड ड्राइव फॉर्मेट करने के लिए।
हम्म हम्म
आजकल क्या हो गया है, बस एक सिंगल क्लिक, लोगों को बेसिकली पता नहीं होता है। काफ़ी हमारे पास लोग आते हैं, फ़ोन करते हैं ये ये बोल के कि मैंने एक्सटर्नल यूएसबी लगवाई, लगा के मुझे तो पता नहीं था कि एक्सटर्नल यूएसबी है कि मेरा डेटा का हार्ड ड्राइव है, डी ड्राइव है जिसमें सारा डेटा है।
हम्म
बस उसमें पॉपअप किया, उसने राइट क्लिक करके फॉर्मेट कर दिया।
हम्म
वो बाद में जब वो चेक करी है, बोली कह रही ये तो अपनी हार्ड ड्राइव जो डेटा था वो गायब हो गया।
हाँ,
ऐसा कुछ मसला होता है ना, तो उसमें क्या होता है, नहीं उसके लिए देखिए हम लोग उसके लिए हम लोग हेल्प कर सकते हैं, बट उसके लिए आपको हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं होती है।
तो उसके लिए साजिद भाई काम आते हैं। अच्छा, हाँ।
उसके लिए देखिए ऑनलाइन बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स हैं, रिमोटली हम आपको सपोर्ट भी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो, नहीं तो आप फ्री में हमारी वेबसाइट पे विजिट करेंगे, हमारे पास पूरे डीआईवाई हमारे पास पूरे हमने ब्लॉग्स बनाए हुए हैं कि अगर अगर गलती से आपका ऐसा कुछ होता है तो आपको किसी को पे करने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद सॉफ्टवेयर डाउनलोड कीजिए, सॉफ्टवेयर परचेज़ कर लीजिए और आप खुद इंस्टॉल कर, कर सकते हो रिकवरी।
हाँ, रिमोटली आप काम कर ले। सही, हम्म। हाँ। मतलब आपने बेसिकली एक तरीका बता दिया कि आप किस तरीके से उसको कर सकते हैं।
तरीका बताया कि हाँ
आपके पास डिग्री नहीं थी एक टाइम पे, आप इंडिया से Dubai आए, आपने बिजनेस सेट किया, स्ट्रगल भी की, सारी चीज़ें की, और आज माशाल्लाह से आप एक कंपनी के मालिक हैं।
जी जी अल्हम्दुलिल्लाह।
तो ये सफ़र कितना आसान था, कितना मुश्किल था, क्या क्या चीज़ें आपने फेस की इसमें?
देखिए असल क्या था, मैंने यहाँ पे आया 2007 में, अराउंड 17-18 इयर्स मुझे यहाँ पे हो गया है।
हम्म
10-12 साल मैंने डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज में डिफरेंट डिफरेंट काम किया है, बट ऑल सब में मैंने data recovery का ही काम किया है।
हम्म
मैंने अपनी फील्ड छोड़ी नहीं, क्यों मुझे शुरू से इंटरेस्ट था डेटा में, लेकिन मैंने स्टिक data recovery पे रहा, क्यों मुझे शुरू से मुझे ऐसा नहीं लगता था कि मैं काम कर रहा हूँ किसी के लिए। मैंने जितने भी कंपनीज में काम किया, मेरा शुरू से एक ही रूल था कि मैं ये काम कर रहा हूँ अपने लिए, और मुझे शुरू से इंटरेस्ट था और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी मुझे इंटरेस्ट है अपने काम में।
हम्म
मुझे इसमें मज़ा आता है, लोगों को बाहर दूसरी चीज़ों में मज़ा आता है, मेरा मज़ा इसमें है।
मज़ा आता है इसके अंदर वाकई में। हाँ। अच्छा, ये ना वाकई में बड़ी ज़बरदस्त आपने बात की है। और जो इंसान जॉब करता है ना, उसका लिटरली वो एक माइंडसेट ये होता है, यार बस मैंने जितना भी काम कर लूँ मुझे एक फ़िक्स सैलरी मिलेगी। लेकिन आपने बड़ी प्यारी बात की कि अगर कोई भी बिजनेस भी आप कर रहे हो ना और आपका शौक अगर नहीं है, जैसे मिसाल के तौर पर अगर मैं कल को कपड़ों की दुकान खोलूँ तो शायद मेरा वो शौक नहीं है कपड़े बेचना, लेकिन मैं बेच लूँगा, बट शौक अगर मेरा होगा ना आगे भी बढ़ लूँगा शायद एक लिमिट तक, लेकिन वो जो एक होता है ना यार सेटिस्फैक्शन, ये ये जो है ना वो पैशन वाले ही प्रोफेशन के अंदर आती है।
आगे नहीं बढ़ पाओगे आप। हाँ, ट्रू ट्रू सेटिस्फैक्शन, ये ट्रू ट्रू ट्रू।
जैसे कि मैं जब मैं अच्छा मेरा खुद आईटी का बैकग्राउंड है, मैं खुद कंप्यूटर साइंस का ग्रेजुएट हूँ, लेकिन मैंने 10 महीने एक पाकिस्तान में एक कंपनी है बड़ी ज़बरदस्त, उधर मैंने काम किया था।
अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह। <laughs>
और मेरी बिल्कुल आ, मतलब वो था, यानी कि ना क्या कहते हैं, फ्रेश फ्रेश ग्रेजुएट था मैं, तो मुझे बिल्कुल एक एंट्री लेवल की जॉब मिली।
जी जी
हाँ, मैं बोलने में अच्छा था, और I don't know, होता है ना कभी कभी आपको कि यार कोई लोग आपको देखते हैं, आपसे मिलते हैं ना, तो वो आपको ज़्यादा अच्छा जज कर लेते हैं एज़ कंपेयर कि आप अपने आप को सेल्फ एनालिसिस करो।
ट्रू ट्रू ट्रू
तो मेरे जो बॉस थे ना, मतलब सीनियर बॉस और जो सेकंड बॉस थे ना, जिन जो मेरे मैनेजर थे ना, तो उनको ना मेरे इंटरव्यू में ही उन्होंने एक बात कह दी थी कि यार ये लड़का जो है ना ये, क्योंकि उन्होंने मुझसे पूछा तुम क्या करते हो, क्या शौक है तुम्हारे?
जी,
मैंने बोला सर मुझे वीडियोस बनाने का शौक है, मुझे एक्टिंग करने का शौक है।
ओ माशाल्लाह।
तो कहते हैं कि यार तुम यहाँ आईटी में क्या कर रहे हो? मैंने कहा सर पैसे कमाने आया हूँ, घर वालों ने कहा है कि भाई यही है तरीका, तो हम बस वो करने आए, क्योंकि माइंडसेट बचपन से ये होता है ना कि बड़े होना है जॉब करना है, बड़े होना है जॉब करना है।
<laughs> ट्रू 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 बड़े हाँ
मैं वाहिद था अपने जो है ना ख़ानदान का जिसके अंदर एक चुल थी कि कुछ अलग करना है, तो मैं डरा नहीं।
हाँ माशाल्लाह। <laughs>
मैंने बोला यार क्या है, मतलब नौकरी देंगे नहीं, क्योंकि मैं 8 से 9 इंटरव्यूज़ में रिजेक्ट हो चुका था।
रिजेक्ट हो चुके थे ऑलरेडी।
तो मैंने कहा यार 10वां भी हो जाएगा, अब मुझे कोई डर नहीं है।
<laughs>
और जब मेरा लिटरली डर ख़त्म हुआ ना तो मुझे जॉब मिल गई।
ये जो है ना, मतलब समझ लें कि, और मेरे बॉस ने कहा था कि भाई इस परिंदे को ना आप ज़्यादा अरसा कैद नहीं करोगे, और मैंने दस महीने के अंदर जॉब छोड़ दी। लेकिन उस जॉब ने मुझे बड़ा सिखाया, ऑफिस एनवायरनमेंट क्या होता है, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं ना।
हाँ माशाल्लाह। ट्रू ट्रू ट्रू।
खैर।
देखिए, जॉब कभी भी आप कर रहे हो ना, अपने पूरे दिल से करो, सामने वाले के लिए ये सोच के नहीं करो कि नहीं यार कंपनी तो मुझे पे कर रही है आठ घंटे का, तो मैं सात घंटा एक घंटा एक्स्ट्रा क्यों काम करूं।
हम्म हम्म मतलब यानी कि जो स्किल आप डेवलप कर सकते हो जॉब में रहते हुए भी, लोग उससे पीछे भाग जाते हैं।
जॉब में रहते हुए पीछे भाग जाते हैं बस।
आप ये कहना कि बस ये काम करना है, पैसे तो उतने ही मिलना है।
काफ़ी लोग, मेरे खुद काफ़ी दोस्त थे, मैं उनकी कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन उनका क्या होता था माइंडसेट, अरे यार छोड़ो सैलरी तो उतनी मिल रही है ना, बस चिल करके काम करो, बस पूरे दिन में एक दो काम कर लो, छोड़ दो, बाकी का नेक्स्ट डे करेंगे।
ओके। हम्म
तो मैं शुरू से ही मेरा ये था कि मॉर्निंग में जल्दी आऊँ और रात को देर से जाऊँ।
हम्म
तो जब मैंने अपना बिजनेस स्टार्ट किया तो मुझे लगा ही नहीं कि कुछ मैं एक्स्ट्रा कर रहा हूँ।
आ ज़बरदस्त।
क्यों मैं ये चीज़ तो मैं पंद्रह साल से करता हुआ हूँ, दूसरी कंपनी के लिए कर रहा हूँ मैं, तो ये तो अपने खुद के लिए तो मुझे तो कोई टेंशन ही नहीं है फिर।
ये बहुत प्यारी बात साजिद भाई ने इस वक्त कही है। एटीट्यूड जो रखना है ना अपना, वो आपने ऐसे रखना है कि ये बिज़नेस आपका अपना है।
अपने का अपना है।
होता क्या है कि लोग जॉब करते हैं, थोड़े से पैसे कमा लेते हैं और उसके बाद वो अपना बिज़नेस खड़ा करने जाते हैं, बट उनको वो नॉर्म्स नहीं आते, उनको वो ऑफिस रन करना नहीं आता है।
ट्रू
क्यों? क्योंकि उन्होंने जो स्किल सीखने के मोमेंट थे उसको उन्होंने इस चीज़ में ज़ाया किया कि भाई आठ से नौ की जॉब है, बस ज़्यादा ही काम नहीं करना, मतलब जितना है उतना ही करें।
ट्रू। एक टिप मैं आपको बोलना चाहता हूँ सबको, सबके लिए। देखिए, कभी भी आप कोई बड़ी, सब लोगों का अभी आजकल के जनरेशन का माइंडसेट क्या है कि कोई बड़ी कंपनी में ही जॉब करना है, छोटी कंपनी में नहीं करना है।
बिल्कुल।
बड़ी कंपनी में अगर आप जॉब करोगे तो आप एक बड़े मशीन के छोटा सा पार्ट बन जाओगे। जब आप छोटी कंपनी में काम करोगे तो आप सारी मशीन आपको ऑपरेट करनी है। उसमें क्या होगा, आपको सीखने को मिलेगा कि जब आप निकल के अपना बिजनेस करोगे तो आपको ऑलरेडी पता होगा कि आपको क्या क्या चीज़ें करनी है, कैसे कैसे करनी है।
हाँ हाँ।
कितने लोग हैं जिसने जिन्होंने अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट किया, बड़ी कंपनी का जॉब छोड़ के फेल हो गए। क्यों? उनका माइंडसेट शुरू से यही है कि भाई मॉर्निंग में नाइन ओ क्लॉक को आओ, शाम को छः बजे चले जाओ।
बिल्कुल,
और और उनका क्या होता है, उनको पता नहीं होता है कि कस्टमर से क्या बात करना है, फाइनेंस कैसे देखना है, मार्केटिंग कैसे करना है और आपका ऑपरेशंस कैसे करना है, इनको कुछ पता नहीं होता।
कुछ पता नहीं होता।
उन लोग बड़ी कंपनी में एक छोटा सा पार्ट होते हैं वो लोग।
हम्म
एग्जाम्पल, अगर वो इंजीनियर है तो वो कभी कस्टमर को देखेगा भी नहीं, उसको पता नहीं होगा कि कस्टमर से आप कितना चार्ज कर रहे हो।
हाँ, डील कैसे करना है,
उनको क्या होगा, कंपनी ला के देगी ये ये आपका आपका कंप्यूटर है, उसको रिपेयर करके दे दो बस।
काम है। हाँ।
और उसका काम क्या है, बस रिपेयर करेगा, वो दे देगा। उसको बिल्कुल ही पता नहीं होगा कि कस्टमर आया कहाँ से है, मार्केटिंग कैसी करनी है, कस्टमर से पूछने क्या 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 सवाल पूछने हैं उससे, और कितना पैसा उसको चार्ज करना है, उसको कुछ मालूम नहीं होता है।
हम्म
तो लोग क्या करते हैं, बड़े कंपनी का सोचते हैं हमेशा कि यार मैं बड़ी कंपनी में काम करूंगा, बड़ी कंपनी में जॉब करूंगा और पैसे सेव करूंगा, अपना बिजनेस स्टार्ट करूंगा।
हम्म
काफ़ी लोग ऐसे हैं जो फेल हो गए। क्यों? आप कितना भी, अब दस साल काम किया आपने आपने एक बिग अमाउंट सेव की, सारा इन्वेस्ट किया बिजनेस में, आपको पता ही नहीं कि चलाना कैसा है बिजनेस, सारा लॉस हो गया।
हम्म, सही। आपकी कंपनी ने मिसाल के तौर पे एक आईटी की जॉब निकाली है, चाहे वो इंडियन हो चाहे वो पाकिस्तानी जो उसको अवेल कर रहा है, क्या क्या चैलेंजेस आपको आते हैं, क्या क्या शिकायतें आपको उनसे होती हैं? और काफ़ी लोग आपको मैसेज करते होंगे सर मुझे जॉब दे दें, मुझे जॉब दे दें, आपने रख भी लिया, क्या रिग्रेट होता है कि यार ये क्यों रखा मैंने इसको, या इस सिनेरियो में जब आप जाते हैं तो तब आप क्या करते हैं?
लोग क्या करते हैं देखिए, जब उनको विजिट विजिट पे होते हैं, जब डेस्परेशन में होते हैं वो लोग, तो जॉब उनको करनी है इसी बस यही मकसद के लिए कि लोगों को दिखाना है कि मेरे पास जॉब है।
हाँ,
और जब अब उनको जॉब मिल जाती है, ऑफर लेटर जब उनके हाथ में आ जाता है, उसके बाद वो लोग बिल्कुल ठंडे एकदम बोलते हैं रिलैक्स, बहुत ज़्यादा रिलैक्स पड़ते हैं, एकदम ढीले पड़ जाते हैं।
मतलब रिलैक्स हो जाते हैं। सही है।
उनको काम करना नहीं है, बस उनको ये चाहिए कि बस मैं आऊँ सुबह नौ बजे और शाम में पाँच बजे चला जाऊँ। वो देखते नहीं है कि उनका टारगेट क्या है, ना टारगेट अचीव करने का उनको टेंशन है, ना कंपनी के लिए कुछ एक्स्ट्रा करने का टेंशन है।
हम्म
एक्स्ट्रा तो छोड़ो, जो आपका डेली का जो एक्टिविटी है ना, एटलीस्ट वो पूरा कर दो, वो भी करने का उनको वो नहीं है।
हम्म
कर मेहनत खा नेमत। अब मेहनत ही नहीं करोगे नेमत कहाँ से मिलेगी आपको?
हाँ सही बात है।
फिर आप आके बोलोगे यार बेकार है।
अच्छा, किस किस तरह के इश्यूज होते हैं, थोड़ा सा ज़रा हाईलाइट करें ना आप, मतलब रियल लाइफ में चाहता हूँ यार लोगों को पता चले, क्योंकि देखें पता है क्या है, मैं अक्सर ग्रुप में देख रहा होता हूँ लोग ना आके बोल रहे हैं कि भाई यहाँ पे मेरे बॉस ने मेरे साथ ये कर दिया, मेरे साथ वो कर दिया।
जी
तो आप क्योंकि खुद माशाल्लाह एक बिजनेस ओनर हैं तो आप ज़्यादा अच्छा बता सकते हैं।
नहीं नहीं, देखिए अब किसी की बुराई करना वो गलत बात है।
नहीं नहीं बुराई ना, नाम ना ले, लेकिन आप, मैं नहीं देखें ये लर्निंग है, ये ये मुझे काफ़ी लोग इंडिया से भी फॉलो करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो आपकी बात को रिलेट करेंगे, मेरे लोग मेरी बात को रिलेट कर पाएंगे।
<laughs> हाँ सही है, सही है। जी जी। जब लोग आते हैं ना, स्पेशली हमारी आईटी फील्ड में, उनको ट्रेन करना पड़ता है कि वो लोग जब सीख के आते हैं ना, वो दे आर जस्ट, उनको जब थ्योरी यहाँ के माहौल में और यहाँ के काम में भी ट्रेन करना पड़ता है।
हम्म हम्म यहाँ के माहौल में ट्रेन करना पड़ता है।
वहाँ पे जो वो काम करते हैं ना वो डिफरेंट है, यहाँ पे काम करते हैं वो यहाँ बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट है यहाँ पे।
सही, बिल्कुल डिफरेंट है, बिल्कुल ऐसे ही है। तभी Dubai जो है किसी और का एक्सपीरियंस जो है ना वो कंसीडर ही नहीं करता।
इसलिए इसलिए कंसिडर नहीं करते, यही सबसे बड़ा रीज़न है।
सही
और दूसरी चीज़ क्या है, लोग वहाँ से इंडिया पाकिस्तान से फेक डिग्री लेके आते हैं कि मेरे पास आठ साल का एक्सपीरियंस है, नौ साल का एक्सपीरियंस है।
सही, बिल्कुल
आप उनको मामूली काम बताओ, उनको कुछ पता नहीं है, सिर्फ डिग्री है उनके पास, लेकिन उनको कुछ काम बिल्कुल भी नहीं आता है।
आता नहीं है। हाँ ऐसा ही है।
अब वो आपकी, अब आप, आप उनको कुछ बोलोगे, आप, अब वो आपकी शक्ल लगेंगे कि भाई आप क्या करो।
अब क्या करूँ, और फिर एक्सपेक्टेशन होगी कि यार मेरी सैलरी नहीं बढ़ रही।
<laughs> एक्सपेक्टेशन होगी और फिर बाहर जाके चिल्लाएंगे कि यार ये बेकार है, ये कंपनी में मुझे सैलरी मिली, कंपनी मेरी तनख्वाह नहीं बढ़ा रही है।
सही,
यहाँ पे एमबीए के स्टूडेंट्स भी आते हैं, जो एमबीए के, एमबीए जिसके पास डिग्री है वो भी कंप्यूटर्स में, जब वो लोग आते हैं इंटरव्यू के लिए, मैं उनको बेसिक सवाल पूछता हूँ, उनको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है, बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है नॉर्मल चीज़ों की।
माशाल्लाह। हम्म
दे हैव डिग्री बट उनको पता ही नहीं है कि काम क्या होता है, उन्होंने ज़िंदगी में कभी काम किया ही नहीं है, सिर्फ डिग्री ली है उन्होंने।
हाँ अच्छा, मैं सॉरी आपकी बात से मुझे एक चीज़ वो आई है कि देखिए हमारे स्कूलों में या हमारे जो कॉलेजेस वगैरह हैं ना, उनमें हमारी एक अलग ही रेस होती है कि भाई ये सबसे पढ़ने लिखने वाला बच्चा है, इसके सबसे अच्छे ग्रेड्स आ रहा है, इसको पकड़ के रखो।
जी जी जी।
अच्छा, वो बच्चा भी बेसिकली वो होते हैं, शार्प लोग होते हैं, माइंड उनका बहुत तेज़ काम करता है।
हाँ।
मेरी भी क्लास में काफ़ी लोग थे, तो हम लोग खुद ना एक अजूबा समझते थे कि यार ये बंदा कैसे पढ़ लेता है यार, ये मतलब मैं तो शायद ज़िंदगी में कुछ भी नहीं कर सकता।
कैसे पढ़ लेता है? ट्रू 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 नहीं कर सकते।
इवन कि मुझे याद है जब मैंने ग्रेजुएशन जो है ना वो जब हम सोचते थे ना यूनिवर्सिटी में भी जो पोजीशन होल्डर है कि यार ये लोग तो भाई ज़िंदगी बना लेंगे, हम क्या करेंगे।
True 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 true
आप believe करें कि मैं दस साल नौ साल हो चुके हैं मुझे ग्रेजुएट हो गया, एक दफ़ा भी ना कहीं मुझसे शायद पूछा भी नहीं गया होगा कि भाई तुम्हारी डिग्री क्या है। हाँ ये ज़रूर पूछा जाता है कि भाई क्या किया है तुमने, लेकिन डिग्री जो है ना वो है कहीं ना कहीं रिक्वायरमेंट होती है, बिल्कुल एक प्रोसेस होता है, प्रोसेस होता है तो उसके लिए।
degree. जी।
तो इंडिया पाकिस्तान में दोनों में ऑलमोस्ट सेम ही कल्चर चल रहा होता है <laughs> लेकिन स्किल्स है ना तो ही आपको सक्सेस मिलेगी, अदरवाइज आप ये ना समझो कि यार मैं आज Dubai आ जाऊंगा तो मैं बहुत अच्छे हालात में आ जाऊंगा।
और Dubai हमेशा आपका एक साल लेती है।
अच्छे हैं,
आपको हमें ये आप अपने जहन में रखे हो कि मैं Dubai में आते ही मैं एकदम मिलियनर नहीं बन जाऊंगा।
हाँ। हम्म
आप यहाँ पे आते ही आप लखपति लोगों का क्या कॉन्सेप्ट होता है, Dubai आओ, झाड़ लगे हैं, बस नोट तोड़ने हैं।
असल में देखिए Dubai की भी ना काफ़ी सारी साइड्स हैं, यानी कि लोग जो सोशल मीडिया पे देख रहे होते हैं वो MyDubai ये वो बुर्ज खलीफा, यार ये चीज़ें ना तकरीबन कोई चार से पाँच साल के बाद जाके आप शायद अवेल कर सकते हैं।
हाँ बस यहाँ का बस
लेकिन वही वाली बात है कि देखें फिर भी एक अपॉर्चुनिटी होती है ना, वही वाली बात है, एक उम्मीद होती है कि जब आपको एक अच्छी चीज़ दिख रही होती है ना और आपके अंदर से उम्मीद जागती है कि यार मुझे यहाँ तक पहुँचना है, मुझे इस वाले रेस्टोरेंट में जाके खाना खाना है, तो तब आप मेहनत भी ज़्यादा करते हैं।
बस पहुँचना है बस।
पाकिस्तान में ना एक एक कहावत है बड़ी मशहूर कि भाई आईटी में ना इंडिया बहुत आगे है, जो कि शायद काफ़ी हद तक बात सही भी है। ऐसा नहीं है कि पाकिस्तानी जो है ना हमारे आईटी एक्सपर्ट इतने वो नहीं है, वो भी बहुत अच्छे हैं, लेकिन ऑब्वियसली शायद एक्सपोजर का मसला है, सपोर्ट जो एक होती है ना गवर्नमेंट की तरफ से या दूसरे इदारों की तरफ से जो की जाती है वो शायद नहीं है, जिसकी वजह से हमारे बेचारे पाकिस्तानी जो है ना वो थोड़ा सा जो है वो या तो डिसहार्ट हैं या पीछे मैं नहीं कहूँगा रह गए, लेकिन कुछ ना कुछ इस तरह की ना कल्चर की आवाज़ आती है।
हाँ अच्छा है माशाल्लाह। जी जी जी। जी जी।
आपने कभी फील किया है कि यार इंडिया वाकई में आईटी में बहुत आगे है और पाकिस्तानी अगर पीछे हैं तो क्या वजूहात है, और अगर इंडियन आगे है तो क्या वजूहात है, या ऐसा है भी या नहीं है?
बेसिकली एक्सप्लोजर है। पाकिस्तानी बहुत, पाकिस्तानी ऐसा कुछ नहीं है कि पाकिस्तानी पीछे है या आगे है।
हम्म
पाकिस्तान में भी माशाल्लाह एक से एक टेक्नीशियंस बैठे हैं, एक से एक हैकर्स बैठे हैं, एक से एक कोडर्स बैठे हैं, प्रोग्रामर्स बैठे हुए हैं।
हम्म
ये चीज़ मैंने महसूस की है पाकिस्तान में जो अच्छे स्किल्स होते हैं ना, वो लोग कभी बाहर जाते नहीं है पाकिस्तान के। उनको उतना पैसा वहीं मिल जाता है, उनको ज़रूरत ही नहीं बाहर जाने की।
हाँ
और एक दूसरी चीज़ है कि एक दूसरे के साथ स्किल शेयर नहीं करते हैं। अगर आप किसी में मास्टर हो ना, तो वो लोग क्या करते हैं मालूम, मैं कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ, देखो
नहीं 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 बिल्कुल बिल्कुल, आप देखें ऑनेस्ट बात कर रहे हैं और यही चीज़ जो है ना बड़ी वैल्यूएबल है, क्योंकि देखें मैं लोगों को चाहता हूँ कि पता लगे।
इसलिए बोला हूँ कि एक दूसरे को सिखाते नहीं है, एक दूसरे को सिखा, अपना खुद का दोस्त भी होगा ना उसको उसको बताएंगे नहीं। और अपना खुद का ये मैं अपना अठारह साल का पाकिस्तान के मेरे जो ख़ास दोस्त है ना, एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, क्यों हम लोग साथ में रहते थे, साथ में खाते थे, हम लोग साथ में हमेशा।
हम्म हम्म
एकदम वो मेरे बड़े भाई की तरह है अभी भी।
बिल्कुल।
कुछ भी मेरे मुझे होगा ना, मैं अभी भी उनके उनसे बात करता हूँ, उनसे मशवरा लेता हूँ, तो वो भी उनके पास भी कुछ है तो वो मुझे पूछते हैं कि करते हैं।
समझ गया। हम्म।
तो हम लोग इतने क्लोज हैं कि ऐसा कुछ वो नहीं है कि इंडिया है पाकिस्तान है अलग अलग है, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ हाँ बिल्कुल ऐसे ही ऐसे ही ऐसे ही है।
तो ये चीज़ मैंने देखी है, उन्होंने मुझे ये चीज़ बोली है कि देखो हमारे पास हमारे कल्चर में थोड़ा ऐसा है, लोग क्या करते हैं किसी को आगे बढ़ने देंगे ना उसको खींच लेंगे। <laughs> और दूसरी चीज़, जो आपके पास कोई चीज़ है तो आप उसको शेयर नहीं करोगे, एक्सपीरियंस उसको शेयर नहीं करोगे, उसको आगे बढ़ने की कोशिश वो नहीं करोगे, पुश नहीं करोगे।
हाँ। ओ। सर ये नहीं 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 बिल्कुल देखें नहीं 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 गलत नहीं समझ रहे हैं।
वो कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ, गलत माफ़ी चाहता हूँ, कुछ गलत नहीं समझो, आप लोग भी मेरे भाई है, ऐसा कुछ नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल देखें मैं एक बात बताऊँ, पाकिस्तानी अवाम की ना एक अच्छी बात सबसे कि अगर कोई बात उनको समझाई जाए ना तो एटलीस्ट समझते ज़रूर हैं।
हाँ सही है।
हाँ रियलाइज़ थोड़ी देर में होती है, ये आ, है हमारा एक मसला ना, और ये हमारा मतलब वैसा नहीं एक जनरेशन से होता आ रहा है और इसी को ख़त्म करने के लिए जो है ना हम <laughs> कोशिशों में लगे रहते हैं। लेकिन आपने बात बहुत प्यारी की है, क्योंकि देखें ये सच है कि पाकिस्तानी एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए ना बहुत सोचते हैं। I don't know why, मतलब मैंने काफ़ी चीज़ों में ये भी देखा कि भाई यार पाकिस्तानी स्टाफ के साथ हम काम नहीं कर रहे, पाकिस्तानी बिजनेस ओनर की बात कर रहा हूँ जिनको मैं इंशाल्लाह अभी podcast में लाऊंगा और मैं उनसे सवाल पूछूंगा भी और वो अपनी वजह भी बताएंगे और जेन्युइन रीज़न है।
हम्म, हाँ। पूछने
मुझे तो खैर ऑब्वियसली पता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वो उन्हीं की ज़बान से आए तो वो ज़्यादा अच्छा है।
हम्म। जनी हाँ सब सबके
लेकिन अब यही बात करते हैं इंडियन, क्या ऐसी चीज़ है जो आपको लगता है कि इंडिया आईटी में आगे है?
जी।
क्या ऐसा एक्स फैक्टर है या ऐसी आ, क्या कहेंगे उनका यूनिक सेलिंग पॉइंट है जिसकी वजह से जो है ना वो दिन ब दिन आईटी में काफ़ी इंडिया तरक्की कर रहा है? तो ये अगर आप मुझसे एक्सपीरियंस शेयर करें।
ये चीज़ देखिए, इंडिया में एक चीज़ है कि जो अभी से नहीं, ये ये आज से नहीं हुआ, काफ़ी सालों से इंडिया इकोनॉमी और इंडिया के जो मिनिस्टर्स वगैरह है, एजुकेशन मिनिस्टर्स वगैरह, वो लोग वो लोगों ने अप्रोच किया बड़े बड़े कंपनीज़ को बाहर कि यहाँ पे आओ, यहाँ पे इन्वेस्ट करो।
हम्म।
तो इंडिया में अगर आप ग्रेजुएट कर रहे ग्रेजुएशन कर रहे हो ना, तो आपका ग्रेजुएशन ख़त्म होने से पहले आपको बड़ी कंपनी एक्वायर कर लेती है।
बिल्कुल।
आपको वो लोग एक्वायर कर लेंगे, कर लेके आपके साथ कॉन्ट्रैक्ट करेंगे करके।
सर ये वो सीन तो नहीं है वो जो थ्री इडियट्स के अंदर हमने देखा था कि भाई आपके फाइनल ईयर से पहले ही आपके हाथ में जॉब हो गई, ऐसा होता है?
सेम सेम थिंग it's true है, ऐसा हंड्रेड परसेंट है, वो ट्रू है।
ओ अच्छा।
लोगों को वो लोग क्या करते हैं, कैंपस में आके जो स्मार्ट स्टूडेंट्स होते हैं ना, उनको वो डिग्री ख़त्म होने से पहले ही एक्वायर कर लेते हैं। क्यों? जब उसको डिग्री मिल जाएगी उसको तो आराम से जॉब कहीं भी मिल जाएगा बाहर।
हम्म।
बट ये लोग क्या करते हैं, वो डिग्री मिलने से पहले उसको एक्वायर कर लेते हैं। उसके बाद अगर किसी को मास्टर्स करना है तो कंपनी पे करती है आपका पूरा आपका पूरा एजुकेशन कंपनी पे करती है, करके आपको बोलती है कि भाई आपका पाँच साल का कॉन्ट्रैक्ट है, ये पाँच साल में आप कोई और कंपनी में काम नहीं कर सकते, तो वो पाँच साल आपको उनकी कंपनी के लिए ही काम करना पड़ेगा।
समझ गया मैं, समझ गया। ओ
ऐसा
और आई गेस ये अच्छा भी होता है कि स्टूडेंट के लिए कि यार मैं अभी डिग्री लूँगा, बाहर जाऊँगा, स्ट्रगल करूँगा, मुझे जॉब मिल रही है, एक्सपीरियंस चाहिए मुझे, तो ये चीज़ मतलब आप समझ रहे हैं।
डिग्री, हाँ बस ये चीज़ होती है।
हाँ ठीक। अच्छा पाकिस्तान के अंदर भी ऐसा है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन I guess शायद कहीं ना कहीं तो हम लैक कर रहे हैं, जिसकी वजह से ना लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल पाती।
हम्म।
अभी रिसेंटली जब मैंने ना स्टेटस लगाया कि यार मैं Dubai मूव हो रहा हूँ या यहाँ पे मैं अपना सेटअप कर रहा हूँ, तो मेरा मेन रीज़न जो है ना Dubai मूव होने का वो ये कि यार मुझे अपनी फैमिली को ना एक स्टेप अप लेके जाना है।
ट्रू,
मतलब देखिए पाकिस्तान और इंडिया की सिचुएशन ऑलमोस्ट सेम ही है, शायद इकोनॉमी थोड़ी सी बेहतर होगी, लेकिन मुल्क छोड़ना किसी के लिए आसान नहीं होता।
वो तो है, हर
और शायद वो एक टाइम पे आके जब इंसान फैमिली की ज़िम्मेदारी जब पड़ती है ना, तभी इंसान छोड़ पाता है उसको कि भाई अब मुझे अपनी फैमिली के लिए कुछ बेहतर करना है, एक स्टेप अब लेके जाना है, थोड़ी अच्छी लाइफ देनी है उनको।
करना है
और मतलब इसी लाइफ, इसी ज़िंदगी में जिएंगे ना, मरने के बाद तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है।
बेशक, कोई फ़ायदा नहीं है।
क्या वजह थी कि आपने अपनी कंपनी इंडिया के बजाय Dubai के अंदर इस्टेब्लिश की, या क्या जो है ना आपको स्ट्रगल वहाँ पे करनी पड़ी जिसकी वजह से ये फ़ैसला जो कि बहुत मुश्किल फ़ैसला होता है कि यार अपने मुल्क से किसी भी दूसरे मुल्क में जाएँ, चाहे वो Dubai हो, कनाडा हो, अमेरिका हो, कुछ भी हो, इसकी स्टोरी थोड़ी सी बताएं।
मुझे देखिए इंडिया में, देखिए इंडिया में भी बहुत अच्छा एक्सपोजर था, वहाँ पे भी IT का बहुत सारा काम है, लेकिन मुझे ये था कि अगर मैं Dubai आऊँगा ना तो Dubai में क्या होगा, आप न्यू न्यू टेक्नोलॉजी आपको मिलेगी काम करने के लिए।
हम्म। ओ।
You will have a hand on experience कि थ्योरी करना एक चीज़ होती है, प्रैक्टिकल करना एक चीज़ होती है।
हम्म। सही।
यहाँ पे जितना आपको एक्सपोजर मिलेगा ना, जो न्यू टेक्नोलॉजी के आपको कंप्यूटर्स मिलेंगे या सर्वर्स मिलेंगे या तो ड्राइव्स मिलेंगे ना, वो वहाँ पे मुश्किल से मिलेंगे, मिलेंगे बट मुश्किल से मिलेंगे।
हम्म।
क्यों? वहाँ पे कैसा है, अगर आप कंपेयर करेंगे तो वहाँ पे एक्सपर्ट ज़्यादा है, काम कम है। समझ रहे हो आप?
अच्छा, समझ गया।
यहाँ पे काम है, एक्सपर्ट्स कम है, काम ज़्यादा है, एक्सपर्ट्स कम है, ये चीज़ है यहाँ पे।
सही सही सही।
और दूसरी चीज़ क्या है, अपॉर्चुनिटी। देखिए सबको होता है, जब मैं भी फर्स्ट टाइम यहाँ पे जब आया, आप बिलीव नहीं करेंगे, दूसरे दिन ही मैं यहाँ से जाने के लिए बैठा हुआ था कि मैं वापस चला जाऊँगा, परेशान हो गया था क्योंकि यहाँ पे मेरा कोई था नहीं, मेरे चाचा थे लेकिन वो बहुत दूर होते थे।
हम्म। परेशान हो गए थे। सही।
लाइफ में फर्स्ट टाइम हमारा, हम, मैं हैदराबाद से हूँ इंडिया में, ठीक है, हमारे कल्चर में कैसा है, हम लोग बाहर इधर उधर जाते नहीं हैं।
हैदराबाद में।
मेरी लाइफ का पहला टाइम था कि जब मैं अपने माँ बाप को छोड़ के, अम्मी अब्बा को छोड़ के, बहन भाई को छोड़ के मैं यहाँ पे आया।
अच्छा। हाँ।
तो मेरा ये था कि ओके मैं अपनी एजुकेशन वगैरह नहीं करूँगा, बट इंशाल्लाह मैं अपने भाइयों के लिए, बहनों के लिए कुछ करूँगा।
हम्म।
मेरा वही इंटेंशन था यहाँ पे आने के लिए।
पाकिस्तान इंडिया सेम सेम रहता है भाई, भाई घर वालों के लिए करना है, बहन के लिए करना है, सब कुछ ऐसा ही है।
हाँ यही यार हमारा, देखिए हमारा वही है ना, अब हमारा स्ट्रगल सब हम लोग किसके लिए कर रहे हैं, हमारे लिए तो वही है।
हाँ,
हम लोग का अमेरिका वगैरह के तो कल्चर नहीं है कि भाई अपने लिए खाओ, अपने लिए जियो, अपने लिए ही मरो।
फैमिली के लिए वाकई में।
<laughs> हम लोग यहाँ पे आते हैं अपनी फैमिली को इम्प्रूव करने के लिए, अपने आप की कुर्बानी दे के आते हैं यहाँ पे।
सही।
लोग समझते हैं यार कि Dubai आसान है, यहाँ पे आ जाओ, घूमो फिरो, इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें वो हैं। जब आप आओगे ना तब पता चलेगा आपको कि क्या स्ट्रगल है, क्या स्ट्रगल है, क्या चीज़ें।
सही बात है वाकई में। सर ये तो मुझे अभी पिछले दो महीने के अंदर अंदाज़ा हो गया अभी आप बल्कि देख रहे होंगे ये सेटअप मैं अकेला कर रहा था यहाँ पे, वहाँ मुझे आदत है मेरे पास तीन तीन चार चार असिस्टेंट होते हैं, एडिटर हैं, सारी चीज़ें एक बस ऑर्डर किया और सारी चीज़ें हो गई।
फिर <laughs> फिर हाँ हो गई।
लेकिन मुझे ना प्रॉब्लम नहीं हुई। पूछे क्यों?
हम्म।
क्योंकि मैंने ये सारे काम ना हमेशा से खुद किए।
खुद किए, स्ट्रगल किए हुए ना, ऐसे स्ट्रगल जो करता है ना पहले उसको टेंशन नहीं है।
हाँ, इवन कि मैंने, मुझे याद है कि पाकिस्तान में जब मैंने एक दो शुरू में असिस्टेंट अपने एडिटर्स वगैरह रखे ना, तो मुझे उन्होंने कितना परेशान किया।
जी जी।
तो मुझे पता था कि यार मुझे तीन दिन चार दिन वो परेशान करेगा, पाँचवें दिन मैं खुद खड़े होके जो है ना वो ये काम कर लूँगा, क्योंकि मैंने ये काम पहले ही सीख लिया था कि यार कल को मुझे ना किसी के आगे लाइक you know होता है ना कि कोई हो या ना हो मेरा काम ना रुके।
या you don't true true true
अब मेरा, क्योंकि देखिए मैंने ज़िंदगी भर कंटेंट से ही लोगों को इंस्पायर किया ना, तो मेरा यहाँ आने का जो मेन मकसद है ना वो लोगों को मैं ये सिखाऊँ कि यार ज़िंदगी जीने में और ज़िंदगी गुजारने में क्या फ़र्क है। और वल्लाह अगर मैं यहाँ पे मूव होने का मैंने इतना बड़ा स्टेप लिया है ना, और मैं अपनी फैमिली को यहाँ पे शिफ्ट करना चाह रहा हूँ, तो मुझे पता है कि यार मैं अपने किस कंफर्ट जोन से बाहर निकला हूँ, कितनी लग्जरी लाइफ छोड़ के आना मेरे लिए मुश्किल है कि यार मेरे एक फ़ोन पे चार बंदे चार दोस्त मेरे नीचे खड़े हों और यहाँ कोई भी नहीं, यहाँ रोडों पे मैं ये बैग लेके फिर भी रहूँ, मुझे काम ढूंढने में कोई शर्म भी नहीं मिल रही, और मैं लोगों से जाके लिटरली, मतलब जिसको लोग कहते हैं ना भीख मांग रहे हो, मुझे वो नहीं लगता कि मैं भीख मांग रहा हूँ। मैं उनसे बोलता हूँ यार हाँ यार मैं, मेरे स्किल्स हैं, आप मुझे बताएं अगर कोई काम है तो मैं कर लूँगा, और कोई इतने बड़े मसले की बात नहीं।
true.
तो ये चीज़ जो होती है ना, ये चीज़ लोगों को हमेशा कहीं पे भी परेशान नहीं कर सकती, मेरा ऐसा मानना है। क्योंकि आप माशाल्लाह एक <laughs> बिज़नेस चलाते हैं और मैं भी एक बिज़नेस रन कर रहा हूँ पाकिस्तान में, और मैंने तो बहुत फेस की हैं चीज़ें, आपने यहाँ पे कितनी की हैं और उसको किस तरीके से आप टैकल करते हैं कि जब भाई इंडिया से एक नंबर से कॉल आ रही है कि साजिद भाई मैं आपकी फ़ला मुमानी का बेटा हूँ, मैं आपका फ़ला खाला का बेटा हूँ, मैंने आईटी में ये कर लिया है, मुझे सर प्लीज़ जॉब में रख लें, क्या होगा?
हाँ। <laughs> जी।
तो कितना फ़ायदा हुआ, कितना नुकसान उठाया, इमोशनल कितने हुए और कितना साथ दिया, क्या किया आपने?
देखिए मैं मैं अपना एक्सपीरियंस बोलता हूँ कि मैं थोड़ा इमोशनल हूँ। मेरा बिज़नेस करने का, बिज़नेस स्टार्ट करने का एक वाहिद मकसद था कि अपने भाइयों को सेटल करने के लिए, कि मेरे ख़ानदान में हम लोग, हमारे ख़ानदान बहुत बड़ा है।
हाँ क्या बात है। हम्म
मेरे दादा के माशाल्लाह नौ बेटे थे, नौ बेटियाँ थी, तो हमारा बहुत बड़ा ख़ानदान है।
माशाल्लाह।
तो हमारे ख़ानदान में ऐसा किसी का वो नहीं था कि ज़्यादा किसी ने बहुत ज़्यादा एजुकेशन की है, ग्रेजुएशन ज़्यादा की है, मास्टर ज़्यादा किए है।
हम्म
जो हमारे ताया, हम लोग ताया बोलते हैं, जो वालिद साहब के बड़े भाई होते हैं ना, उनके बच्चे यूएस यूएस में है, कनाडा में है, लेकिन वो लोग हमको क्या है, कट ऑफ है, हम लोग से ज़्यादा वो लोग इंटरेक्ट नहीं करते हैं, ये सोच के कि यार ये लोग क्या करेंगे।
अक्लमंद है या बेवकूफ़ है?
मेरा ये था कि भाई जब नहीं नहीं मैं बोलता हूँ कि चांस सबको मिलना चाहिए।
आप क्या कहते हैं इस बारे में? सही।
मेरी ये कोशिश होती है कि मेरा भाई खाला का बेटा हो या फुफ्फू का बेटा हो, अगर वो बोलते हैं मुझे कि मैं खुद उनको अप्रोच करता हूँ कि भाई अभी क्या कर रहे हो, आपको इंटरेस्ट है Dubai आने के लिए, आप आओ, मैं आपको मैं आपके ऊपर इन्वेस्ट करता हूँ, आपको मैं ट्रेन करता हूँ, ट्रेन करके आप मेरे पास काम करो, इंशाल्लाह दो साल के बाद एक ब्रांच खोलेंगे, आप वो ब्रांच आपके अंदर आ जाएगा, आप फिर एज ए को पार्टनर की तरह काम करो।
हम्म मैं इन्वेस्ट करता हूँ। हम्म बिल्कुल समझ गया।
उसमें क्या होगा, मैं अकेला ग्रो नहीं होगा, मेरा पूरा ख़ानदान ग्रो हो रहा है।
चलें, आपने कभी ज़िंदगी में किया भी होगा, नुकसान क्या उठाया, फ़ायदा क्या उठाया, नुकसान क्या उठाया, दोनों बातें करते हैं।
मैंने किया है ऑलरेडी मेरे अल्हम्दुलिल्लाह। अक्सर देखिए हमारे पास हमारे कल्चर में ये
खुल के बताएं सर, खुल के बताएं। ये देखिए लोगों के लिए एक्सपीरियंस है ये साजिद भाई।
<laughs> देखिए हमारे कल्चर में ये आने से पहले वो लोग बहुत डेस्परेशन हो डेस्परेट होते हैं, उनका कुछ ऑप्शन नहीं है, कुछ नहीं है।
सही,
जब आते हैं कुछ सीख जाते हैं ना, तो उनके अंदर ये एक गुरूर आ जाता है कि यार कंपनी तो पूरी मैं ही चला रहा हूँ।
ईगो वाकई में ऐसा ही है,
लोगों को उनको दिखता नहीं है कि बैकग्राउंड में क्या हो रहा है, काम कहाँ से आ रहा है, मार्केटिंग कौन कर रहा है, इन्वेस्टमेंट कहाँ से आ रही है।
सही बात है।
और कभी ऐसा भी होता है कोई महीनों में काम नहीं होता है, फिर भी आपको सैलरी मिल रही है, कंपनी तो आपकी सैलरी नहीं रोक रही है। अब अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना आया दो साल, अल्हम्दुलिल्लाह एक महीना हमने किसी की सैलरी ना रोकी ना सैलरी घटाई, सबको अल्हम्दुलिल्लाह बराबर सैलरी मिली।
हम्म, अल्हम्दुलिल्लाह, सही सही।
लेकिन ये चीज़ कोई सोचता नहीं है। अभी जब सीख गए ना, अभी ब्लैकमेल ब्लैकमेलिंग चल रही है कि भाई <laughs> बस।
ब्लैकमेलिंग चलती है, और क्योंकि Rishtedaar हैं तो फिर फ़ायदा भी उठा रहे होते हैं ऐसा, तो मतलब बड़ा नुकसान उठाए हैं आपने। अच्छा,
देखिए नुकसान मेरा एक ही मानना है, अगर मेरा भाई मुझे छोड़ के भी जाएगा ना, कहीं और भी कर लेगा ना, अल्हम्दुलिल्लाह वो सेट हो गया।
हाँ
मेरा ये कॉन्सेप्ट है कि अगर मेरे साथ काम नहीं भी कर रहा है, मेरा कॉम्पिटिटर भी बन रहा है ना, तो भी मेरा भाई है, मेरा खानदान, मेरा ही खानदान बढ़ रहा है, बढ़ने दो।
हाँ, क्या बात है साजिद भाई, आप जैसे लोग जो है ना दुनिया में और कोई पचास साठ होना तो काफ़ी जो है ना एक खलबली मच जाए कि भाई अच्छाई की तरफ लोग आ जाएं।
<laughs> नहीं वैसा वैसा कुछ नहीं है भाई। मैं देखिए मेरे मुझे भी बहुत स्ट्रगल मिली यहाँ तक आने के लिए, तो मैं चाहता हूँ कि मेरे ख़ानदान वाले वो स्ट्रगल से ना गुजरे।
हाँ, क्या बात है सर,
इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उनके लिए आसानी करूँ, कुछ ना कुछ आसानी करूँ।
बिल्कुल मरते दम तक कुछ ना कुछ करते ही रहो, चाहे वो हाँ
स्ट्रगल तो मुझे उनको स्ट्रगल का टेस्ट करवाना ज़रूरी है, अदरवाइज़ वो लोग क्या हो जाएंगे, बहुत लेज़ी हो जाएंगे।
हाँ नहीं, सपोर्ट एक होती है ना, मोरल सपोर्ट भी होती है, यानी कि अच्छा, तो एक बिजनेसमैन के लिए इमोशनल होना जो है वो नुकसानदेह भी साबित हो सकता है।
हाँ नुकसानदेह है है और मुझे ये पता है
अच्छा है, <laughs> अरे हाँ, मुझे, मुझे भी पता है, मैं सिर्फ आपके मुंह से निकलवाना चाह रहा था कि वाकई में।
मुझे भी पता है। मेरे एक बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो बोलते हैं, अहमद रोशन नाम है उनका, वो बोलते हैं इमोशंस का इमोशन आप करोगे ना, आप बिजनेस ग्रो नहीं कर सकते हो, या तो बिजनेस करो या तो इमोशंस करो, दो, या तो रिश्तेदारी कर लो या तो कारोबार कर लो।
अच्छा, नहीं कर सकते, या तो बिजनेस नहीं करो या तो इमोशनल हो जाओ। हाँ, तो भाई जितने भी लोग जितने भी लोग मेरे दोस्त यार अरीब करीब के जो मुझे मैसेज कर रहे हैं ना, यार maani भाई जॉब देखो, पहली बात मैं तो जॉब यहाँ कर नहीं रहा, ठीक है ना, और मैं कोशिश में लगा हूँ कि यार मैं अपना काम ही सेट करूँ, लेकिन भाई आ, समझदार हैं आप, मतलब साजिद भाई ने सारी बात आपको बता दी, आप मुझे कहने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा साजिद भाई, podcast के एंड में बस मैं आपसे चाहूँगा कि एक बात जो आप कहना चाहें लोगों से कि जो लोग यहाँ पे आके बिज़नेस करना चाहते हैं या जॉब करना चाहते हैं उनको क्या पैगाम देंगे और क्या स्किल्स हैं जिनके ऊपर उनको फोकस करना चाहिए, IT से रिलेटेड ही हो या जो भी हो ना, क्योंकि हज़ारों लाखों लोग हैं जो IT में इंतज़ार कर रहे हैं कि हमें कोई अपॉर्चुनिटी मिले।
देखिए अगर आप देखेंगे इंडिया पाकिस्तान से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पे है।
हम्म
इंडिया पाकिस्तान में मैं बोलता हूँ आपको, अगर आपको जॉब चाहिए ना, अच्छी जॉब चाहिए, तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको रेफरल लगाने पड़ेंगे, रेफरेंस के बगैर तो कुछ होगा नहीं।
रेफरेंस के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। पव्वा कहते हैं हम लोग उसको, पव्वा कैसे और चीज़ भी कहते हैं ना इंडिया में, पव्वा मतलब कुछ पी लिया, <laughs> यहाँ कहते हैं पव्वा लगा लिया।
पौवा पवे पवे <laughs> हाँ पौवा मतलब पी लिया।
सही।
अच्छा, यहाँ पे कैसा है, यहाँ पे वैसा नहीं है। लोग बोलते हैं लेकिन Dubai में आपको ओपन ग्राउंड है, आपको जॉब जितना आप स्ट्रगल करोगे, जितना आप हंट करोगे, आपको जॉब मिलेगी। और यहाँ पे Dubai में क्या होता है, आपको दो चीज़ें कहे, एक हार्ड वर्क, दूसरा पेशेंस।
हम्म पेशेंस, हार्ड वर्क और पेशेंस अगर नहीं है ना तो फिर कहीं पे भी जाने का ना सोचें, आप पाकिस्तान में रहें या इंडिया में रहें।
सब सब्र होना चाहिए आपको, सब्र सब्र। दो ना बाकी वहाँ पे भी आप रहोगे, वहाँ पे भी आप हार्ड वर्क नहीं करोगे, पेशेंस नहीं है आपके पास।
लेकिन अपने मुल्क में तो ये होता है ना यार, अपना मुल्क है, रह लेते हैं, जी लेते हैं, कुछ ना कुछ हो जाता है।
जैसा आपने बोला ना, जी लोगे <laughs> गुजार लोगे, जी नहीं पाओगे, यही फर्क है।
गुजार लोगे, जी नहीं पाओगे। ज़िंदगी गुजारने में और जीने में यही फ़र्क है। सही। तो खैर एनीवे आई होप कि यार आपको आज की हमारी जो कॉन्वर्जेशन है ये बड़ी पसंद आई और कुछ ना कुछ साजिद भाई से सीखने को मिला होगा। साजिद भाई ने जब यहाँ बिज़नेस स्टार्ट किया था तो इनके पास डिग्री भी नहीं थी, और जब उनको लगा कि यार डिग्री सिर्फ एक किसी फॉर्मेलिटी के लिए पूरी करनी है तो उन्होंने वो भी किया बाद में। लेकिन बिज़नेस सेट करने से पहले उन्होंने डिग्री को नहीं सोचा, इन्होंने सिर्फ मेहनत की, स्किल्स के ऊपर काम किया। और इस कॉन्वर्जेशन का मतलब ही यही था कि यार आप स्किल्स को अपने इतने पॉलिश कर सकते हैं ना, तब आप अपने मुल्क से बाहर निकलिएगा और तब आप देखिएगा कि यार आपको कितनी सक्सेस मिलती है, चाहे वो आप अपने मुल्क में रह के करें या कहीं पे भी जाके रहें। रिस्क कहीं से भी कमाया जा सकता है। दुनिया जो है ना वो पूरी अल्लाह की बनाई हुई है, तो कभी भी ये मत समझिएगा कि कोई आपको जो है ना वो कह देगा कि आप हुब्बुल वतन नहीं है या आप पैट्रियट नहीं है, ऐसी बात नहीं है।
ऐसे बिल्कुल नहीं है।
एनीवे, तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि ये मेरी पहली podcast थी और इसी तरह के मैं कुछ मज़ीद बिजनेसमैन को जो है ना वो आपके सामने ला के पेश करूँगा और उनकी स्टोरी आपको सुनाऊँगा ताकि आप यहाँ बैठ के सीख सकें। और maani भाई का जो मकसद है ना कि आप लोगों को अपने कंटेंट के ज़रिए कोई ना कोई मोटिवेशन, कोई ना कोई चीज़ें सिखाते रहें, तो वो मैं करता रहूँगा, चाहे लोग अच्छा कहें, बुरा कहें, गद्दार कहें, कुछ भी कहें, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एनीवे, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट podcast में आपसे मुलाकात होगी। इस उम्मीद के साथ कि आप अपना बड़ा ख्याल रखेंगे, दुआ में याद रखेंगे, हंसते मुस्कुराते रहेंगे और स्किल्स डेवलप करते रहेंगे।